अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं Mutton Keema. मैं प्रेशर कुकर में बनाने वाली हूँ, इसलिए मैंने प्रेशर कुकर को गैस पर रख दिया है। इसमें मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाले हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका, इसमें मैं खड़े मसाले ऐड करूँगी। वन टीस्पून ज़ीरा डाला है मैंने, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटे तेज़ पत्ते, चार लौंग, दो छोटी हरी इलायची ऐड करेंगे और 10 से 12 काली मिरी ऐड करेंगे। इनको थोड़ा सा सौटे कर लेंगे ऑयल में। ये मैंने दो छोटी प्याज ले ली है, इसको इसमें ऐड कर देंगे। प्याज को हमें थोड़ा गोल्डन ब्राउन कर लेना है। प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। इसमें मैं टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी। इसको हम भून लेंगे अच्छे से ताकि इसकी रॉ स्मेल ख़त्म हो जाए। अदरक लहसुन को हमने अच्छे से भून लिया है। ये मैंने दो छोटे टमाटरों को चॉप कर लिया है, इसको ऐड कर देंगे। इसको भी अच्छे से भून देंगे हम। इसको लो फ्लेम तक, लो फ्लेम पर रख के इसको पकने देंगे ताकि टमाटर गल जाए। तो टमाटर गल चुके हैं। ये मैंने वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून धनिया पाउडर, पाव चम्मच ज़ीरा पाउडर, पाव चम्मच हल्दी और दो चम्मच भर के कश्मीरी रेड चिली पाउडर लिया है। और मैंने ये कीमे का मसाला लिया है, ये ऑप्शनल है, अगर आपको ऐड करना है तो आप कर सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। पर कीमे का मसाला डालने से आपके कीमे का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। और सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। इसको हम अच्छे से भून लेंगे। मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि मसाले हमारे जले ना।
मेरे चैनल Food With Afiya को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो ये देखिए मसाला हमारा भुन चुका, तेल आ चुका है ऊपर। ये मैंने 400 ग्राम मटन का कीमा लिया है, इसको हम ऐड कर देंगे। ये हाथ का कीमा है, मशीन का कीमा नहीं है। हमें फुल फ्लेम पर कीमे को अच्छे से भून लेना है मसालों में। जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक इसको भून लेंगे हम। कीमे को हमने अच्छे से भून लिया है, देख सकते हैं आप। इसमें मैं एक और पाव ग्लास पानी ऐड करूँगी। पानी मैं थोड़ा इसमें ज़्यादा रख रही हूँ क्योंकि हम इसमें matar भी डालने वाले हैं, पर matar हम अभी नहीं डालेंगे। जब हमारा कीमा पूरी तरह से कुक हो जाएगा लास्ट में हम matar ऐड करेंगे। तो ये एक, एक गिलास भरकर और पाव ग्लास मैंने इसमें पानी ऐड किया है। अब हम प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे। हम इसमें चार सीटी लेंगे। एक सीटी हम फुल फ्लेम पर लेंगे और तीन सीटी हमको मीडियम फ्लेम पर लेना है। तो ये देखिए चार सीटी हमारी हो गई। की, कीमा हमारा बिल्कुल गल चुका है। गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे। इसमें अभी भी थोड़ा पानी है, हमने पानी थोड़ा ज़्यादा डाला था क्योंकि हम इसमें matar को गलाने वाले हैं। ये मैंने पाव किलो matar ले ली है, इसमें ऐड कर देंगे। तीन हरी मिर्चें मैंने कट करके ली है। अगर आपकी मिर्चें ज़्यादा तीखी है तो आप कम लीजिए। और थोड़ा हरा धनिया चॉप करके ऐड करेंगे।
ये मैंने आधा नींबू लिया है, आधे नींबू का रस इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहे तो सर्व करते टाइम भी नींबू डाल सकते हैं ऊपर से, बट मैं अभी डाल रही हूँ इसमें। इनको मिक्स कर लेंगे, इसको कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर सात मिनट के लिए matar को गलने देंगे। तो सात मिनट हो चुके हैं, देख सकते हैं आप matar भी हमारी अच्छे से गल चुकी है। कीमा हमारा बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे मेरे तरीके से, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत ही टेस्टी बनता है ये, देख सकते हैं आप। ये हमने डिश आउट कर लिया है हमारे कीमे को। हमारा कीमा, Mutton Keema matar के साथ बनकर बिल्कुल रेडी है। इसे आप रोटी, चावल या पाव किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching.